हलो दोस्तो क्या हल चाल आज की इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं यूनिट कन भर्षन के उपर कुछ लोगों का कमेंट बहुत दिनों से आ रहा था कि जब भी हम कोई जमीन या कोई घर वगेरा जब हम वर्ग फुट में माप लेते हैं और हम उसको वर्ग मीटर में या फिर वर्ग कड़ी में या फिर वर्ग गज में अगर परिवर्तन करना चाहे तो किस तरह से परिवर्तित करें वैं कि हो सकता है जो भी आप प्लोट माप रहे हों समझ्ये कि इस तरह से प्लोट है 70 फिट लंबा है और फिर 20 फिट चाव्डा है अब यह आयताकार बनेंगे या फिर हम बदलना चाहा है वर्ग कड़ी में तो कैसे बनेंगे बहुत ही आसान तरीका आज किस वीडियो में बताने वाले हैं अगर आप जानते हैं तो वीडियो को अंतक जरूर देखें कि आज के बाद आएसे कंभरसन के लिए दूसरे बीडियो देखने की होगा वह भी आज हम सीख लेंगे दो सवाल पर जर्जा करेंगे मुल रूप से ठीक है तो आपको समझ में पूरा किलियर आ जाएगा चलिए लेकिन इसको कनभर्शन करने से पहले आपको यह चीज़ कम से कम याद करना पड़ेगा हलाकि मैं यहां पर 4-5 ही लिखाया है और ब नोट किजिएगा दो चार दिन तक इसको देखिएगा तभी याद हो सकता है केवल वीडियो एक बार देख लें और यह हमेशा के लिए याद हो जाए ऐसा पोसिबल नहीं है हां एक आद व्यक्ति होंगे ऐसा जिसको एक ही बार में याद हो जाए लेकिन उतना पोसिबल न ज्यादा मतलब कि सावतीन फुट मान सकते हैं ओके एक काज में होता है तीन फुट यह सबको पता होगा मैं बहुत बिछार वीडियो में बताएं हैं फिर एक फुट में होता है 0.33 गज देखिए अगर आपको यह याद रहेगा कि एक गज में होता है तीन फुट तो फिर एक फुट में कितना गज होता है असानी से निकाल सकते हैं, एक फुट में कितना गज होता है असानी से निकाल सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर क्या करेंगे, इस तीन से एक को क्या करेंगे, भाग लगा देंगे, तो वो चीज एक फुट का मान आ जाएगा, ओके यह सब तो आप कितना कड़ी होता है लगभग डेड़ कड़ी कितना लगभग डेड़ कड़ी लेकिन यहां में एकजक्टर लिग दिया है कि 1.515 कड़ी होता है फिर एक कड़ी में कितना होता है 0.66 फूट यह कैसे आया 0.66 फूट यह 1.515 को हम क्या करेंगे इधर लाएंगे तो 1 को क्या करे भाग लगा देंगे इससे तो यह कड़ी का मान आ जाएगा खेर हां पहला सवाल मेरे सामने क्या था सवाल यह था कि 800 फूट को किसमेंचेंज करना है वर्ग कड़ी में वर्ग मीटर में वर्ग गज में चलिए बदलते हैं अठाइसो वर्ग फूट है देखें क्या है अठाइसो वर्ग फूट अब इसको उनको बदलना है किसमें वर्ग कड़ी में सबसे पहले बदलते हैं तो देखें एकदम तरीका बहुत ही आसान है केवाल आपको ध्यान देना है अठाइसो वर्ग फूट को आप क्या कीजिए अठाइसो गुना में क्या कीजिए एक वर्ग फूट लिख दीजिए देखें ये दोनों चीज बराबर है अब आठाइसो को गुना एक वर्ग फूट से कीजिए तो आठाइसो वर्ग फूट आएगा ये तो आप जान रहे है यानि कि यह कूल मिनाकर कि यह जो नीचे लिखे हैं वो 2800 वर्ग फुट ही है लेकिन तरीका लिखने का केवल अलग है चलिए अब इससे क्या फैदा होगा इससे यह फैदा होगा कि देखिए यहां 2800 का 2800 लिखेंगे गुना अब एक वर्ग फुट को हम लिख देंगे एक फ 1 कर अब यहां पर देखिए और आगे इसके करेंगे 28200 लिख देंगे गुना आप यहां पर एक फुट में कितना कड़ी होता यह अब आपको यहां पर लिखना पड़ेगा इसलिए यह सब कामभम कर रहे थे अगर आप इस वर्ग फुट को इस वर्ग फुट को आप वर्ग कड़ी में बदलना चाहरे हैं तो यहां पर एक फुट कमान कड़ी में कितना होगा यह लिखना पड़ेगा अगर गज में निक सब्सक्राइब करना पड़ेगा नहीं सब्सक्राइब एक फूट के जगा पर हम क्या लिख दिये 1.515 कड़ी तो देखें फूट में था वो कड़ी में सब्सक्राइब करने पर सब्सक्राइब करेंगे तो वर्ग कड़ी आएगा वर्ग कड़ी चलिए यतना तो समझ में आ गया होगा आप यहां पर इसको गुना कर दीजे यह संख्या है और यह संख्या है दोनों को गुना कर दीजे गुना करने पर आता है चौर सट चबवीस दसमलों तीर सट वर्ग कड़ी देखिए चेंज हो गया नहीं चेंज हुआ यहां पर था वर्ग फुट में और वो चींज अभी किस में हो गया वर्ग कड़ी में सिंपल सी फंडा है ठीक है इसी प्रोसेस से आप कोई भी कंभरसन असानी से कर सकते हैं अगर आप इसको चाहते अठाइस वर्ग फुट को बदलना किसमें वर्ग गज में तो वर्ग गज में बदल सकते थे यहां जो एक फुट का जो मान लिखे हैं यहां पर 1.515 वहां पर एक फुट में कितना गज होता है यह चीज लिखना पड़ता यानि कि 0.33 गज यहां पर लिखना पड़ता यह वला यहां पर अब स्क्वाइर करके कल्कुलेशन करके जितना आता उतना वर्ग गज हो जाता 800 वर्ग फुट का मान या फिर अगर वर्ग में सवाल में क्या था गर कंड़ाया तो बदना वर्ण बदल दो बदलें कितना आया किःते हैं यहां पर आ गया है 6426,63 64 2626 2626 इतना वर्ग कड़ी आया अब कितना वर्ग मीटर राएगा कितना वर्ग गज आएगा यह तो हम अभी बता ही रहे थे वर्ग गज में अगर बदलना रहता तो यहां पर एक फुट का मान गज में कितना होता है 0.33 तो यहां पर 0.33 गज लिख देते हैं इसका स्क्वार करते हैं कैलकुलेशन भी जितना अदना वर्गज एंसर हो जाता तो सैद आपको समझ में आ गया होगा आप अपने से कर सकते हैं को दिकत नहीं है दूसरा सवाल भी कर देते हैं तो किलियर हो जाएगा आप अपने से हम वर्ग कड़ी में केवल करके दिखाए हैं केवल हम वर्ग कड़ी के निकाल कर दिखाए हैं वर्ग मीटर वाला भी आपने आप निकाल सकते हैं वर्ग गज कभी निकाल सकते हैं हो सकता है आपको वर्ग मीटर वाला निकालने में दिकता सकती है क्योंकि आपको पता नहीं है कि भाई एक फुट में कितना मीटर होता है यहां पर लिखा गया है नहीं लिखा गया है लेकिन यहां के सम्मंद से हम निकाल सकते हैं कि एक फुट में कितना मीटर होता है हम जान रहे हैं कि भाई एक मीटर में इतना ने तोब अधूट होता है एक मीटर में इतना फूत होता है तो एक फूट में कितना होगा जैसे कि यहां पर लिखा गया है एक मीटर बराबर 3.2 इट पुट अभी इसको इधर भाग भागम लेये नहीं जैसे कि यहां पर लिखेंगे एक मीटर अब 3.28 है अब इसको इंटू हम लिख सकते हैं एक फुट अराम से अराम से क्योंकि 3.28 को गुना अगर एक फुट से करेंगे तो 3.28 फुट ही आएगा उपर वाला ही आएगा अब यह जो 3.28 है इधर लेया इसको डिभैड में तो डिभैड में अगर लाते हैं यहां आ जाएगा 3.28 है कि नहीं अब यह वाला क्या हो जाएगा यहां से हट जाएगा यहां से हट जाएगा इसको हट आ देते हैं हट गया तो यहां पर एक फुट का मान आ गया कितना एक फुट बराबर आ गया एक पर एक फुट कमान मीटर में रख दीजेगा, कैलकुलेशन करने पर जितना आएगा उतना वर्ग मीटर एंसर, चलिए समाज में आ गया होगा, यह आपने से कर लिजेगा, चलिए, अब यहाँ पर दूसरा सवाल था, कि अगर हम कोई जमीन को माते हैं वर्ग कड़ी में, तो फिर उसको हम वर्ग फुट में, वर्ग मीटर में, वर्गज में कैसे बले, बस वही तरीका आपना ना है, 87.555 वर्ग कड़ी है, इसको मिटा देते हैं, कोई दिकत इसको मिटा देते हैं, चलिए, कितना था 87.55, चलिए, बलैक मारकर से लिखते हैं, इसको बदलना किसमें हमको वर्ग फुट में बदलते हैं सबसे पहले क्या करते हैं तो वही तरीका अपनाना है 87 लिखना है 55 लिखना है इंटू में लिख देना है एक वर्ग कडी एक वर्ग कडी अब इतना लिखने के बाद में आप लिख सकते हैं इसको 87 पचपन इंटू एक वर्ग कडी को आप लिख दीजिए एक कडी का स्कॉयर क्या लिख दिए एक कडी का स्कॉयर अब यहाँ पर इससे क्या होगा 87 पचपन उसी तरह यहाँ पर आ जाएगा एक कडी का मान फूट में कितना होता है देखे तो एक कडी का मान 0.66 फूट होता है तो आप एक कडी के जगा पर 0.66 फूट असानी से लिख सकते हैं इस का हो जाएगा स्क्वार को दिकत अब यहाँ पर देखेella़ 88 पच्षपन इंटू 0.66 foot का करेंगे square तो कितना आएगा यह आजाएगा आपका 0.43 0.43 इतना आगया आप यह foot का करेंगे square तो किस में हो जाएगा वर्ग foot में हो जाएगा ओके अब इसको गुना कीजिए यह वला term और यह वला term दोनों संख्या को गुना करेंगे तो यह आजाएगा 38 13.66 वर्ग कड़ी सायद आपको समझ में आ रहा होगा असानी से बहुत ही असान तरीका है यह ट्रीक है बहुत ही अच्छा ट्रीक है ठीक है तो यहाँ पर देखने पर क्या आया कि भाई जो 87 कड़ी में दिया गया था वह चीज बहुत होगा और फूट होगा क्या होगा तब यहां पर 87 पच्ट जो वर्ग कड़ी था वह वर्ग फुट में आसानी से चेंज हो गया इसी तरीका से तो आब कोई भी कनफर्शन असानी से कर सकते हैं और इसमें सवाल था 875 वर्ग कड़ी को वर्ग फुट में बदल दी है वर्ग मीटर में बदलना है वर्ग गज में भी बदलना है तो इसको भी आप बदल सकते हैं बस तरीका अपनाना है यहाँ पर जो लिखा गया एक कड़ी उस एक कड़ी के जगह पर लिखना पड़ेगा कि एक कड़ी में कितना मीटर होता है आप वहाँ से कैलकुलेशन करके निकार सकते हैं वो है लेंथ का यूनिट और ये सब जो है वर्ग कड़ी हो गया वर्ग फुट हो गया वर्ग मीटर हो गया यह है एरिया का यूनिट है तो इस वीडियो में केवल हम area के unit पर ही limit रहेंगे length वाला unit के भी से मैं अगर video बनाने के लिए बोलेंगे तो comment कीजी उस पर भी video बन जाएगा तो इस तरह से मुझे उमीद है कि आप किसी भी area के unit का आप conversion कर सकते हैं उसके unit का असानी से अगर समझ में नहीं आये तो video को दोबारा देख लिजे guarantee समझ में आजागा चलिए तो आज की लिए इतना ही अब मिलेंगे एगला वीडियो में जय हिंद जय भारत